स्वास्थिती चंता है तो ये शुद्ध भोजन नहीं हुआ मतलब मन में अशुद्धी है इसलिए समय की गती को देखते हुए अब हम स्वा परिवर्तन करने में और देरी ना करें समय और समझ दोनों का सही इस्तिमाल कर अपने मन की स्थिती को स्रेष्ट बनाए क्योंकि इससे ही हम अपने परम्प्रिय परमात्मा शिव बाबा को प्रत्यक्ष कर सकेंगे हमारे सबचेक्ट्स ग्यान, योग, धारना और सेवा चारों का निचोड उसकी रिजल्ट भी यही है हमारी स्वास्थिती परमात्मा बाब की श्रीमत कहो टीचर की पढ़ाई कहो सद्गुरू का वर्दान कहो वो भी हमारी स्वास्थिती ही है तो अपनी स्वास्थिती से important हमारे लिए अब कुछ और ना हो क्योंकि हमारा लक्ष भी यही है स्वा परिवर्थन से विश्व परिवर्थन